बारिश का मौसम आया नहीं कि भुट्टे मिलना चालू हो जाते हैं और भुट्टे की रेसिपी कई तरीके से बनाई जाती है। तो उसमें से मैं एक रेसिपी आपको बता रही हूँ, आपको पसंद आएगी। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और Sitas Cooking चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम स्वीट corn की चटपटी chaat बनाएँगे, वो भी अलग तरीके से, अलग डिफरेंस तरीके से आपको बहुत पसंद आएगी।
स्वीट corn बनाने के लिए सबसे पहले हमें भुट्टे चाहिए तो मैंने भुट्टे लिए हैं, अच्छे से पके हुए भुट्टे है।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दाने से भरपूर है, पूरे में दाने भरे हुए हैं, ऐसे भुट्टे लेना है आपको। और मकई भुट्टे का दाना निकाल के तैयार कर लेना है, मैंने दाना निकाल लिया है। ये देखो इस तरीके से आपको जितना बनाना चाहते हो उतने आप मकई के दाने निकाल के ले लेना। अच्छे पके हुए दाने हैं ये। अभी एक कुकर में पानी डालेंगे, गर्म करेंगे और गर्म पानी में स्वीट corn के दाने को डाल देंगे और आधा छोटी चम्मच इसमें नमक डाल देंगे और ढक्कन लगा के पाँच से छः मिनट इसको उबाल लेंगे। पाँच से छः मिनट हो गया है। स्वीट corn के दाने हमारे अच्छे से उबल के तैयार हो गए हैं। देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया है। अभी गैस बंद कर देंगे और छन्नी में इसको निकाल देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी इसमें से निकल जाए। छन्नी में निकाल लिया मैंने। ये देख सकते हो हल्के ठंडे भी हो गए, ज़्यादा ठंडे नहीं करना है इसको। अभी इसको साइड में रखेंगे और एक कटोरी लेंगे और ये कटोरी में एक चम्मच बेसन की डालेंगे और दो चम्मच चावल का आटा। चावल को मैंने पीस लिया है मिक्सर में, आपके पास में आटा हो तो आटा भी ले सकते हो। और दो चम्मच मैदा की डाल रही हूँ। चावल के आटे से इसमें क्रंचीनेस आएगी और मैदा से इसमें कोटिंग आएगी मसाले की। और थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला मिक्स हो गया है। अभी स्वीट corn लेंगे और बड़े बर्तन में डाल देंगे। और ये जो मसाला मिक्स करके लिए है, मैदा और चावल का आटा, बेसन, ये पूरे मसाले को इसके ऊपर डाल देना है स्वीट corn के ऊपर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके ऊपर अच्छे से कोटिंग हो जाए। ये देख सकते हो अच्छे से हमारी कोटिंग हो गई है मसाले की। अगर थोड़ा सा मसाला आपको सूखा दिखे तो एक चम्मच छोटी पानी की डाल लेना और फिर मिक्स कर लेना ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए, कोई भी मसाला सूखा नहीं रहे। अगर सूखा मसाला रहेगा तो आप तेल में फ्राई करोगे तो मसाला पूरा तेल में निकल जाएगा। ये देख सकते हो अच्छे से मसाला की कोटिंग हो गई है। अभी तेल गरम करेंगे और चम्मच से ये स्वीट corn को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
पूरे स्वीट corn को तेल में डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट लगेगा इसको फ्राई होने में। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई भी नहीं रखना है और ज़्यादा लो भी नहीं रखना है। लो टू मीडियम रखोगे तो इसमें पूरा तेल चला जाएगा और हाई रखोगे तो पूरा ऊपर से मसाला जल जाएगा तो हमारा अच्छा स्वीट corn की chaat अच्छी नहीं बनेगी। और अलट पलट करते हुए इसको तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। अच्छे से दो तीन मिनट हो गया है। अभी देखो कितने अच्छे से हमारे स्वीट corn फूल गए हैं। और अभी आपको याद दिला दूँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूले। और अभी अच्छे से फ्राई हो गए हैं स्वीट corn, अलग निकाल लेंगे इसको। ये देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया है। और अभी सेकंड बैच भी हमारा इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छी रेसिपी बनती है इसी तरीके से, अगर आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छी लगती है। सारी रेसिपी आप भूल जाओगे और इसी तरीके से बनाना चाहोगे। ये भी हमारा फ्राई हो गया है, इसको भी निकाल लेंगे। सारे स्वीट corn को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है और इसकी आवाज़ सुना रही हूँ मैं आपको। देखो कितने अच्छे से आवाज़ आ रही है। आपको स्वीट corn की आवाज़ सुन के ही पता चल रहा होगा कि कितनी क्रंची है ये हमारी स्वीट corn और कितनी अच्छी चटपटी chaat बनने वाली है। अभी इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और आप टमाटर डालना चाहते हो तो टमाटर भी डाल सकते हो, क्योंकि टमाटर बहुत महंगे हो अभी, लेकिन मैं भी एक छोटा टमाटर बारीक काट के डाल रही हूँ। आधी छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्ची का पाउडर। मसाला आप अपनी पसंद से कोई भी डाल सकते हो। अभी थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, चाट मसाला से अच्छी खुशबू आती है और इसमें सारे मसाले आ जाते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा सादा नमक डालेंगे। कोई भी मसाला अपनी पसंद से कम ज़्यादा भी डाल सकते हो। हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल देंगे, हरा धनिया से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और chaat की जान है ये। और अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छी हमारी टेस्टी crispy chaat बन के तैयार होती है। अगर आपके पास में अनारदाने हो तो वो भी इसमें डाल सकते हो, बहुत अच्छे लगते हैं अनारदाने डालने से भी। और इसमें आप नमकीन भी ऐड कर सकते हो, आप अपने पसंद से कोई भी और चीज़ डाल सकते हो। और अभी अच्छा फ्लेवर लाने के लिए आधा नींबू का रस डाल देंगे, नींबू से अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। आप चाहो तो नींबू की जगह अमचूर भी डाल सकते हो, लेकिन नींबू से अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें आप नमकीन भी ऐड कर सकते हो। इसी तरीके से आप भी बनाइए और इन्जॉय करिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी है। ये देखो हमारी स्वीट corn की चटपटी chaat बन के तैयार हो गई है, कितनी अच्छी दिख रही है, दिखने में कितनी अच्छी दिख रही है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, देख सकते हो आप।
अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से crispy बनी है। बहुत अच्छी लगती है। इसी तरीके से आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। और जैसे मार्केट में ठेले वाले कैसे सर्व करके देते हैं, उसी तरीके से मैं आपको सर्व करके बताऊंगी। मेरा तरीका कैसा लगा है कमेंट ज़रूर करके बताना। ये मार्केट में जैसे ठेले वाले गिलास देते हैं सर्व करके, वैसे ही डाल रही हूँ मैं। ये गिलास है मेरे पास में, उसमें डाल लेंगे। आप अपने पसंद से कोई भी प्लेट में डाल लेना और गिलास हो तो उसमें भी सर्व कर सकते हो। मैं गिलास में डाल के बता रही हूँ। पूरा जैसे ठेले वाले कैसे देते हैं उसी तरीके से सर्व करके दे रही हूँ मैं आपको। इसी तरीके से गिलास में मैंने पूरी स्वीट कॉर्न को डाल लिया है और अभी आप भी बनाइए इसी तरीके से और इन्जॉय करें। आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट ज़रूर किया करें। आप कमेंट करते हो और मुझे पढ़ के अच्छा लगता है कि मेरी रेसिपी कैसी बन रही है और मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी नई रेसिपी लेके आऊँ, इसके लिए मुझे अच्छा लगता है। मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार एंड टेक केयर।